अपने हाथों को उठा कर उंची अवास में प्रार्थना करते हुए गैर भाशाओं में अपनी भाशा में थेंक्यू जीजस भोलते हुए गीट सना के गाउंगा खुदावन तेरा वच्चन आज इनके जिंदगे में सौका सौकुन अफलों को लेके आए अंधकार की शक्तियां से चुरान अपाएं अपने हाथों को उठाओ और मांगो उंची अवास में प्रभी शुमसी के सामर्थी नाम में हम मांगते हैं तारिफ करो जोर से खुदावन उत्वद्दे की पुस्तक उसका 46 और उसकी 31 से लेकर 34 आयत तब यूसुफ ने अपने भाईयों और अपने पिता के घराने से कहा मैं जाकर फिरॉन को समाचार दूँगा कि मेरे भाई मेरे पिता के सारे घराने के लोग जो कनान देश में रहते थे वो मेरे पास आ गए हैं वे लोग चरवाहे हैं जोगी पश्वों को पालते आए हैं इसलिए वे अपनी भेड बक्री, गाए बैल और जो कुछ उनका है सब ले आए हैं जब फिरोन तुम को बुला के पुछे कि तुमारा उधम, तुमारा बिजनस क्या है तब कहना कि तेरे दाज छोटे होते से ही पश्वों को पालते आए हैं वरन हमारे पुर्खा भी ऐसा ही करते थे इस से तुम गोशेन देश में रहने पाओगे योगी सब चरवाहों से मिस्री लोग घिरना करते हैं तब यूसुफ ने फिरौन के पास ये समाचार दिया कि मेरे पिता, भाई, भेड़, बक्रियां, गाए, वेल, जो कुछ उनका है सब कनान देश से आ गया है और अभी वो गोशेन देश में हैं उत्पत्ति 47 उसकी 5 से लेकर 6 आयत तब फिरौन ने यूसुफ से कहा तेरा पिता और भाई तेरे पास आ गये हैं मिस्र देश तेरे सामने पड़ा है इस देश का जो सबसे अच्छा भाग हो उसमें अपने पिता और भाईयों को बसा दे अर्थार्त वो गोशेन ही देश में रहें और यदि तू जानता हो तो उन में से जो परिशरमी पुरश हैं उन्हें मेरे पश्मों के अधिकारी ठहरा दे सब बो आमेन अब 47 उत्पती 11 और 12 आयत में लिखा तब यूसुफ ने अपने पिता और भाईयों को बसा दिया और फिरोन की आग्या के अनुसार मिसर के सबसे अच्छे से अच्छे भाग में अर्थार्त राम से इस नामक देश में भूमी देकर उनको सौप दिया और यूसुफ अपने पिता का भाईयों को और पिता के सारे घराने का एक-एक के बाल बच्चे के घराने की गिंती के अनुसार भोजन दिला दिला कर उनका पालन पोशन करने लगा आमेन बाईबल कहती है कि जब यूसुफ ने अपने राजा को कहा कि मेरे बाप, मेरे बच्चे, जो मेरे सब परिवार है वो आ गया है तो बाईबल कहती है कि उसने कहा कि तुम उनको बताना कि तुमारा बिजनस क्या है तुमारा बिजनस है पशुओं को पालने का लेकिन वचन ये कहता है कि मिसरी लोग जो थे वो पशुपालन से चरवाहों से नफरत करते थे क्या करते थे वो चरवाहों से बाइबल कहती वो नफरत करते थे लेकिन वचन ये कहता है कि उस नफरत के बावजूद भी उनको बेस्ट देश दिया गया जहां पर गुशेन देश जो था वो पूरा ग्रीन था मिसर देश में एक ऐसी अगर आप मिसर देश में जाएंगे तो वो पूरा आपको रेगिस्तान की तरह नजर आएगा वहाँ एक नील नदी है जहाँ पर नील नदी के किनारे पे 97-95% पॉपुलेशन और उस समय में तो 99% जो पॉपुलेशन थी वो नील नदी के किनारे रहते थी और कोई रहने के लिए अच्छी जगा नहीं थी और बाइबल कहती है गोशेन देश जो था वो पूरी तरह से ग्रीनरी से भरा हुआ था बावजूद इसके कि मिसरी लोग चरवाहों से घ्रणा करते थे फिर भी उनको बेस्ट देश मिला वही देश मिला जो उसका बेस्ट था मिसर का बावजूद इसके कि वो उससे नफरत करते थे रीजन क्या था इसका आपको क्या लगता है क्या रीजन था कि परमेश्वर ने ऐसे लोगों के दिल में नितिवचन 3 उसकी 3-4 में लिखा कि परमेश्वर की आज्याओं को अपने दिल में रखे रहना अपनी हिर्दे रूपी पटियों पर लिखना किरपा और सचाई को अलग मत करना तो तु परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा आप लोग परमेश्वर के कामों के लिए चुने गए हैं बाइबल कहती आप लोगों को परमेश्वर ने अलग किया है पॉलुस कहता है तुम दुनिया से परमेश्वर ने तुमको अलग करके तुमें एक बाउंडरी के बीच में ठैरा दिया है तुम सवतंत्र तो हो लेकिन वो सब काम नहीं कर सकते जो अन्य जाती लोग कर सकते हैं क्योंकि परमेश्वर ने तुमें आजाद तो किया है पर अपनी आजादी को पाप के लिए यूज नहीं करना अब जब बाइबल कहती है कि वो कहानी शुरू होती है यूसुफ से आप इमेजन कर सकते हैं कि इतने बड़े फेवर का रीजन ये था कि यूसुफ ने पोती पर की पत्नी के साथ सेक्स नहीं किया और वो पाप में नहीं गिरा ये रीजन था उसका इतनी बड़ी ब्लेसिंग अपने लिए और अपने परिवार के लिए रखने का जब यूसुफ पोती पर की पत्नी ने उसको अपने साथ सोने के लिए बोला तो बाइबल कहती उसने मना किया और कहा कि तेरे पती ने सब कुछ सारा बिजनस सारा घर मेरे हाथ में कर दिया है तो क्या ये सही होगा उसकी पत्नी पर भी हाथ डालना और बाइबल कहती उसने मना कर दिया उसकी पत्नी ने जान बुच कर उसको इलजाम लगवा कर उसको जेल भेजा लेकिन बाइबल कहती जब वो जेल में था और सांकलों से बंदा हुआ था तो भी यहावा का वचन उसे कसोटी के उपर कसता रहा क्या आप इमेजिन कर सकते हैं एक शरीर का काम आप और आपके परिवार और जनरेशन के नाश होने का कारण बन सकता है और उसी शरीर के काम से फ्री होना आपकी और आपके जनरेशन की ब्लेसिंग का कारण भी बन सकता है हमें हम क्या कहते हैं सरकार बुरी है यह हम क्या कहते हैं यह एकॉनमी बुरी है एकॉनमी बैड हो गई आगोवीड आ गया, अब उसके बाद यूकरेन के साथ युद छिड पड़ा है तो मेरा बिजनस डाउन है लेकिन बाइबल का वचन ये कहता है मिसरी लोग जिन लोगों से घिर्णा करते थे क्यों घिर्णा करते थे? मिसर कहां से निकला? कनान से निकला था कनान कहां से निकला, वो नु के तीसरे बेटे से निकला था, जिसने अपने बाप को नंगा देखा था उससे निकला था मिस्र और इसलिए जो मिस्री लोग थे वो थे तो इसराइलियों के रिष्टेदार लेकिन अलग हो चुके थे दुश्मन बन चुके जैसे भाई-भाई का दुश्मन बन जाता है और जो इसराइली थे वो जादा तर जिस तरह एसाव और याकूब बैबल कहती है कि भेड बकरी को चरवाही करने वाला बना और एसाव धनूर धारी बना वो युद्ध करने वाला बना शिकार खेलने वाला मनुश्य बना तो इसराइली जो लोग थे वो चरवाहे थे इसके बावजूद भी कि एक पूरा देश उसका परधान मंतरी उसका राजा उसके लोग उनसे नफरत करने के बावजूद भी आप इमेजिन करो कि जब वो उस देश में जाते हैं तो बेस्ट पोश्चन उनको मिलता है आपके लाइफ में बेस्ट पोश्चन खुदा आपको देने के लिए तयार है मैंने का आप अपनी लाइफ में बेस्ट को देखने के लिए तयार हो जाओ बस एक काम करना है यहाँ पर मैं आपको एक ही वचन देने के लिए आया हूँ ये वचन खुदावन ने मुझे इस हफते की शुरुआस से थोड़ा पहले दिया था आज देने के लिए आप लोगों को अगर आपने एक काम ये कर लिया मैं आपको बताता हूँ economy bad हो, economy worst हो आपका देश USA हो, Somalia हो, Nigeria हो, India हो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, आप best हिस्से में रहेंगे in Jesus name, आमिन मुझे उच्छे वाला चाहिए चर्च हालिलूया, अब उसने जब मना किया कि मैं इस शरीर के काम को नहीं करूँगा और मैं आत्मा के अनुसार चलूँगा, हालिलूया, और वहां से उसकी जर्नी जो है वो स्टार्ट होती है, जब वो अपने शरीर के काम को मना कर देता है और वहां से उसकी spiritual जर्नी स्टार्ट होती है, इश्वम उसे ने कहा जब तो मेरे वचनों के उपर चलेगा, तो परमेश्वर और मनुष्य दोनों का ग्रेज तुपाएगा आज आप जानते ही, आज कल का यूथ इतना confused क्यों है, क्योंकि पवितरताई में नहीं है आप जानते हैं, आज कल का यूथ इतना break क्यों है, इतनी opportunities होने के बावजुदी financial struggle क्यों है क्योंकि पवितरताई की कमी है life के अंदर और जिस दिन ये कमी खतम हुई, आप imagine करो Bible क्या कहती है आप जानते हैं, अगर आप इस story को आगे पड़ें, उत्पति, 47, 48, 24, 21, 12 पड़ें तो वहाँ भी Bible कहती है, जब सारे देशों में अन खतम हो गया तो सारे लोग यूसुफ के पास आकर अन मांगने लगे तो पहले यूसुफ ने भेड भेड बकरियां, गाए बेल के बदले में उनको अन देना शुरू किया जब वो भी खतम हो गए, तो वो फिर आये, कहते हैं, अब सब कुछ खतम हो गए, आप क्या करें कहते हमारे पास जरुफ जमीन रहती है तो वो अपनी जमीन दे दे कर उससे अन खरीदने लगे, और बाइबल कहती है सारे मिसर की जो धर्ती थी, वो फिरोन की राजा की हो गई, गवर्मेंट की हो गई तो यूसुफ जो धर्मी था, उसने कहा, हम तेरे से पूरी जमीन नहीं लेंगे तुम ऐसा किया करो, जमीन अपने पास रखो, इसका 5 हिस्सा, 20 परसंट जो है इसकी जमीन का तुम राजा को दिया करना और बाकी से अपना पेट पाला करना समझाई के नहीं आई, लेकिन वहाँ एक वचन लिखा है वहाँ लिखा है, याजकों की भूमी, यूसुफ ने अपने पास नहीं रखी जब याजक लोग अन लेने के लिए आते थे, तो बाइबल कहती है, यूसुफ ने उनकी भूमी उथार नहीं रखी याजकों के लिए एक special arrangement था, जो यूसुफ उनको देता था बलकि वचन ये कहता है कि मिसर के राजा की मेज पर जो भोजन होता था वही याजकों की मेज के उपर होता था अब मेरी बात को ध्यान से समझना पहले हमने क्या देखा कि जो इसराइली थे परमेश्वर ने उनको नफरत करते थे वो लोग उसके बावजुद उनी लोगों में से बेस्ट दिया हाँ के ना अब दूसरा बाइबल कहती जो पूरे देश में अकाल था पूरी दुनिया में अकाल था पर याजकों को तब भी कोई भी कमी नहीं थी और यिशुमसी के जी उठने के बाद वचन ये कहता है कि पहले याजक लोग सेवा करते थे आप लोगों के लिए मेरे लिए विश्वासियों के लिए बाइबल कहती वो लहु को बहाते थे और सेवकाई करते थे परमेश्रों के सामने जाते थे लेकिन नया नियम ऐसा कहता है कि प्रभी इशुमसे ने एक ही बार में अपने लहू को बहा कर हमारा महायाजक बन कर और हम सब को राजा और याजक बना कर इस दुनिया के उपर रखा है अब बाइबल के मताबिक जो याजक लोग हैं वो आप खुद हैं वो कि आपको पाप माफ करवाने के लिए अब मेरे पास आने की जुरुरत नहीं आप अपने घर बैठकर खुदा से कह सकते हैं खुदावन मेरे पाप को माफ कर मैं शमा मांगता हूँ, मैं तौबा करता हूँ तौबा करती हूँ, नेक्स टाइम मैं ये काम कभी नहीं करूँगा बाइबल कहती हैं आप माफ हो जाते हैं और वचन ये कहता है कि आप खुद एक याजक हैं और वचन ये कहता हैं परकाशित्वा के एक उसकी पांच और छे आयत अकर आप पड़ेंगे आपको ये वचन समझ आएगा इसका मतलब क्या? जब पुराने नियम में याजकों की भूमी नहीं गई जबकि पूरी दुनिया की भूमी खतम हो रही थी कोई देश बचा नहीं था कोई परिवार बचा नहीं था कोई रेडी नहीं था, कोविट के लिए कोई रेडी नहीं था कोई रेडी नहीं था, कोई रेडी नहीं था कोविट जैसे ही आया बड़े बड़े देश जो बड़े बड़े पिच्छले निकालते 20-20,000 करोड की सुपरमैन इधर जा रहा है, सुपरमैन इधर जा रहा है, कहां गे, सारे सुपरमैन गायव हो गे थे उस दिन, कोई काम नहीं आया, कोई तैयारी नहीं थी, COVID की कोई तैयारी, अकाल की कोई तैयारी नहीं थी, बड़े से लेके छोटी कंपनी, बड़े से लेके छोटा परिवार, सब affected हो चुके थे, सबकी जमीन खतम हो चुकी थी, सिवाए याजकों के, और वचन क्या कहता है, तुम्हेक याजक हो, इसका मतल खुदावन कभी नहीं होने देगा, अगर आप एक सच्चे याजक हैं तो, याजक क्या करते थे, बाइबल कहती है, वो सेवा करते थे, आज दिखाओ मेरे को विश्वासी चर्च में, जो सेवा करने वाले विश्वासी हैं, मैं आपको सिर्दर्द वाले विश्वासी आपने के लिए, बोलते हैं हम बीजी हैं, एक रिक्षाबाला से लेके एक इलिएन मस्क तक सब बीजी हैं, कोई फ्री नहीं है, लेकिन जीजस ने कहा, जब तुम मेरी सेवा करोगे, मेरा पिता तुम्हारा आदर करेगा, और तुम्हारा नुक्सान नहीं होगा, कि लोगो के नुकसान हो रहें जो सेवा में नहीं कौन लोग इफेक्ट हो रहें जो सेवकाई में नहीं जो सिर्फ विश्वासी हैं जस चर्च जाकर ब्लेसिंग लेने की कोशिश करते हैं और यह नहीं मालूम कि अब बाईबल के मताबिक तुम भी एक कि याजक हो और सेवा करने के लिए अपने परिवार समेथ बुलाए गए हो अपने पास्टर पर एहसान मत करो चर्च में जाके तुम भी सेवकाई के लिए उसके साथ बुलाए गए हो हालेलुया और इसलिए वचन कहता है कि याजकों की भूमी उसने मोल नहीं ली उत्वत्ति 47 उसकी 18 से 24 आए मैं 22 में पड़ूँगा पर याजकों की भूमी तो उसने ना मोल ली क्योंकि याजकों के लिए फिरौन की और से नित्य भोजन का बंदोबस था नित्य जो भोजन फिरौन उनको देता था वही वे खाते थे इस कारण उनको अपनी भूमी बेचनी ना पड़ी याजकों को अपनी भूमी बेचनी नहीं पड़ी वो इस दुनिया की एकॉनोमी के इफेक्ट से आजाद थे अगर आज आप फैसला करेंगे पहला पवितरता कोविट के दौरान मैंने चर्चिस को बंद होते देखा सिवकाईयों को बंद होते देखा बिजनस इसको बंद होते देखा चीजों को खतम होते देखा परिवारों को खतम होते देखा आप खांबरा चर्च का इतिहास देख लो उसके बाद हम तीन गुना चार गुना दस ना शाइन किया हमें, reason क्योंकि जो खुदा है, जो Bible का खुदा है, वो मेरा खुदा है आज भी वो जीवित है, वो मुर्दा नहीं है, लेकिन problem यह है, मैं सेवा में हूँ के नहीं, या मैं पवितरताई में हूँ या नहीं बिना पवितरताई के Bible कहते हैं पूछे का वह भाई तुम कॉन हो, वह घ्म घा है और अगर तुम पवितरताई में नहीं है, तुम परमेश्र को नहीं देख सकता वचन कहता है आप बोलेंगे मैं Tider हूँ कब दिया Tide मैं तु जानता ही नहीं कौन है तू आप बोलेंगे परमेश्व तु मुझे जानता नहीं हेक कु करम करने वालो मेरे सामने से दूर हट जाओ और लेफ्ट हाइंड साइड चले जाओ नर्क में चले जाओ जो तुम्हारे और तुम्हारे शेतान के दूतों को लिए तैयार किया गया Christianity एक reality है अगर इसे जिया जाए तो Amen ये एक reality है Bible कहती उसने याजकों की भूमी मोल नहीं ले क्यों नहीं मोल ले उसने याजकों की भूमी Bible कहती परमेशों ने कहा मैं याजकों को बेस्ट तेल बेस्ट दाख बेस्ट दुनिया की सबसे उत्तम से उत्तम चीज़े दूँगा व्योंकि ये लोग मेरी सेवा में है क्या कहा था जीजस क्राइस ने 500 लोगों को जीविस स्वरक पे जाने से पहले जाओ और सुसमाचार सुनाओ क्या उसने प्रिर्टों को बोला क्या उसने अकेला पास्टस को बोला उसने सब को बोला जाओ सुसमाचार सुनाओ तो क्या आप जीजस की कमांड को पूरा कर रहे हो या नहीं कर रहे हो अगर आप नहीं कर रहे हो तो आप सेवा में नहीं हो अगर आप सेवा में नहीं हो आप याजक की कुरसी छोड़ चुके हो अगर आप याजक की कुरसी छोड़ चुके हो तो जो लोगों के साथ हो रहा है आपके साथ भी वही हो रहा है आपके घरों में भी वही कलेश है वही बिमारिया है वही श्राप है और वही economic oppression और depression है क्योंकि याजकों की भूमी बोल नहीं ली गई Bible कहती है याजकों के लिए नित्य बंदोबस्त था उनके लिए जब COVID आया तो लोगों ने कहा कि अब देखते हैं चर्चिस कैसे चलती है लोग बंदोगे आने चर्चिस में चर्च खाली पड़िये सो एकड़ की चर्च खाली पड़िये अब देखते हैं क्या करते हैं ये लोग आप जानते हैं परमेश्व कई बार ऐसे समयों को आने देता है ताकि लोगों को बता सके मैं इसके साथ हूँ वो बता सके कि वो पुराना इसराइल का परमेश्वर वो यूसुफ का परमेश्वर वो इजहाग का परमेश्वर वो पत्रस और पॉलुस का परमेश्वर वो आज भी जिन्दा है वो बाते करने वाला परमेश्वर नहीं है आज तक मैंने इतनी charity लाइफ में नहीं की जो 2020 में COVID के टाइम में हमने की लाइफ में कभी नहीं की एक एक दिन में 35-35 लाक का चावल एक एक दिन में 12-12 लाक रुपे का चावल एक एक दिन में ट्रक से ट्रक आते थे continuous राशन जाता था लोगों के घरों में और कहां से पैसा आया खुदावन ने इंतिजाम किया मैं एक missionary college बना रहा हूँ अभी Bible college तो है मेरे पास जहां पर बच्चे पढ़ते हैं और उसके बाद 3 साल के बाद वो अपनी ministry के branches को संभालते हैं जाके अपनी church open करता है वो तो है वो missionary college जो मैं बना रहा हूँ वहाँ से 10,000 pastors every year तयार हो कर जाकर अलग सेवा करेंगे उन्हें चर्च में रहने का हुकम नहीं होगा वो अलग इंडिया में जाएंगे अलग अलग जगा सेवा करेंगे 10,000 pastors आपका मालूं कौन सी जमीन पर बन रहा है वो यह वहीं जमीन पर बन रहा है जो वहने COVID के टाइम पर खरीदी थी उसी जमीन के पर बना रहा है परमिश्व वो शैतान को उसी की भाशा में जवाब दे रहा है कि तूने नश्ट करने की कोशिश की और यहीं पर मैं तरी चीजों को गाड़ूंगा और खतम करूंगा जहां से तूने गाड़ने की कोशिश की तूने शर्मिंदा करने की कोशिश की आप इसी जगा से तू शर्मिंदा होगा वो साड़े पांच वो दो लाक स्केरफिट का लेंड है जो कोविट के टाइम पे खरिदा गया था हालेलुया कोविट में लोगों को जरुरत बढ़ी लेकिन चर्च तैयार थी आमेहन खुदावन ने कहा है याजकों की भूमी नहीं कहीं पे जाएगी फिरॉन की और से नित्य बंदोवस्थ था एक दुश्मन के हाथ से परमेशों ने बंदोवस्थ किया पूरे इसराइल में अकाल पड़ा परमेशों ने कहा एलिया जा और करीत नामक नाले में छुप जा वहाँ कववे तेरे को खाना खिलाएंगे कववे चुराने वाला जीब है खाना किसी धाबे पे मजूद नहीं था इतना अकाल था बाइबल कहती है एक एक मुठी आटा एक एक बोरी आटा के लिए लड़ाईयां हो रही थी लोगों में खाना कहा मजूद था सिर्फ राजा की रुसोई में और बाइबल कहती एलिया मास और रोटी रोज तब तक खाता था जब तक वो कववों को बस न कह देगी बस क्योंकि वो याजक था याजकों के लिए परमेशुर का इंतजाम ऐसा है जैसा आम लोगों के लिए नहीं है तो क्या आप सेवा में हैं क्या आपका परिवार सेवा में है क्या आपका फाइनेंस सेवा में लगा हुआ है क्या आपके बच्चे सेवकाई में है क्या आप सुसमाचार दे रहे हैं या नहीं क्योंकि इसमें आपका फाइदा है परमेशुर का नहीं आमें जो सेवा करने हैं किसका फायदा है उनलोगों का याजक बनके किसका फायदा हुआ याजकों का फायदा हुआ कि उनको भूमी देनी नहीं पड़ी परमिश्वर ने उनकी भूमी को बचा के रखा हालिलुया उँची अवाज में हालिलुया बोलो अगर आज अब फेत करके जाएंगी परमिश्वर मैं अपनी लाइफ को पवितरताई में, अलगताई में, सिवकाई में रखोंगा मैं अपने शरीर को शैतान को नहीं दूँगा एक शरीर का काम सिर्फ एक आदम को कहां तक लेके गया सिर्फ एक शरीर का काम जो यूसुफ ने मना कर दिया उसको वो कहां तक लेके गया बाइबल कहती है कि तुम शरीर के अनुसार चलोगे तो मरोगे आत्मा के अनुसार चलोगे तो जीओगे सारी सिवकाई, सारी क्रिश्चन लाइफ इस बात पर डिपेंड करती है कि आप अपने शरीर को कितना फीड करते हैं पाप से कितना दूर रहते हैं आप परमेश्वर के साथ कितना अलग ताई में रहते हैं कितना सिवकाई में रहते हैं परमेश्वर के साथ कितना जुड़े रहते हैं परमेश्वर ने कहा, जब तू मेरी सेवा करेगा, मेरा बाप तेरा आदर करेगा, और जब परमेश्वर आदर करने पे आता है, वो जबर्दस करता है, आज क्यों family satisfaction में नहीं satisfied नहीं, क्योंकि तुमने खुदा को कभी satisfied नहीं किया, एक का मुँ इधर, एक का मुँ उधर क्योंकि तुम्हारा मुँ भी परमेश्वर से दूर है इसलिए तुम्हारे हस्बिन का मुँ भी तुमसे दूर है तुमने परमेश्वर से बेवफाई की है दुनिया ने तुमसे तुमारे साथ की जो तुमने खुदा की लाइफ में बुया है वो तुमने काटा है उसने काँ, अगर तुम याजक हो, वो ये भी ध्यान रखता, तुमारा पार्टनर कौन है वो तुमें choice करने में help करेगा अगर तुम याजक हो और पवितरताई में चल रहे हो वो ध्यान रखेगा तुम कौन सा केरियर चुनते हो वो ध्यान रखेगा कि तुम सफल हो जिदर तुम जाओ जिस जगा पर तुम जाओ, आमेन हमें लगता है परमेशुर बड़ी बातों की परवान नहीं करता है बाइबल कहती है वो छोटी से छोटी बात की भी तुम्हारी चिंता करता है एक मा को चिंता होती है किस कलर के कपड़े अपने बच्चों को डलवाने है बाइबल करती परमेशुर तुमारी छोटी से छोटी बात की भी चिंता करता है आमेन इसलिए वचन कहता है कि याजकों की भूमी कहीं नहीं गई क्यों नहीं गई लोगि फिरॉन की और से नित्य बंदोबस था imagine करो जिन लोगों से नफरत करते थे वो चरवाहों से स्पेशल नफरत करते थे और उनी को कह रहे हैं कि तुम्हें बेस्ट से बेस्ट देश मिसर का हम देंगे वहाँ पर जाओ अपने भेड़ बकरियों को चराओ वहीं पर रहो बेस्ट हिस्सा इस देश का मैं तुम्हें देता हूँ क्यों? क्योंकि यूसुफ ने एक बीज बोया था कि बाइबल कहती वो हिला नहीं उसने अपने शरीर के सामने आतम समर्पन नहीं किया अपनी इच्छाओं की पूर्ती नहीं की अपनी काम की पूर्ती नहीं की बलकि परमेश्वर में बना रहा टिका रहा, खड़ा रहा और अड़ा रहा आज मेरी प्रेयर है कि खुदावन आपके यूद को आपके लोगों को पवितरताई के उपर चलने की ताकत और सामर्ते और आपका परिवार और आपके लोग सेम नहों आमीन ओचा तो ये आशिश आपकी है ओच ये बात में साथ बार बोलो, आमीन हालिलूया मेरा बिलीव है आप लोग इस बात को ध्यान से समझेंगे आमेन किस तरह से यूसुफ ने बरकत को पाया किस तरह से उसने फिरौन के आँखों में फेवर को पाया परमेश्वर ने कहा, जब तुम मेरी आग्याओं को अपने पटियों पर हिर्दे पर लिख लेगा तुम परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा दोनों की ग्रेश तरह पे होगी आद्मियों की ग्रेश भी तुपाएगा जिसरा यूस्वर ने पाई परमेश्वर की ग्रेश को पाया कि उसने दर्शन का मतलब समझाया राजा को बताया कि क्या दर्शन का मतलब है कि साथ साल बहुत फसल होगी साथ साल अकाल के होंगे इतने बड़े अकाल होगा वो कि साथ साल की फसल लोग भूल जाएंगे ये परमेश्व का grace था उसके उपर कि कोई जादू टोना करने वाला कोई किसे भी तरह का कोई पंडित Bible कहती उनको इस बात का मतलब बता नहीं सका जो यूसफ ने बताया ये परमेश्व का grace था उसके उपर और उसके बाद मिसर के राजा ने फिरॉन ने कहा जब तेरे माँ बाब भाई बहन यहां आ जाएं तो मैं उनको best से best मिसर का देश दूँगा Bible कहती है ये परमेश्व का नहीं ये इनसान का अनुगरता उसके उपर नितिवचन तीन उसकी तीन चार अगर है तो तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुगरह पाएगा और तू अति बुद्धी मान होगा आमेन आपको grace चाहिए अगर आप बाहर निकलते हैं तो अपने business place में अपनी jobs अपने career में अपने पढ़ाई में अपने पढ़िवार में आपको grace चाहिए खुदावन की भी और इंसान की भी आमेन और परमेश्वर ने कहा है अगर तू मेरी आज्याओं को अपने हिर्दे पर लिख लेगा तो तू grace को पाएगा मनुष्य का भी और परमेश्वर का भी हालेलुया मेरा believe है कि आप लोग पवितरताई के वचन को बड़े seriously लेंगे और अपनी life से उन कमियों को उन तूटियों को दूर करेंगे जो परमेश्वर रखी है कि आपकी life में ना हो और हमें लगता है यह छोटा सा काम है यह छोटा सा काम है इससे क्या हो जाएगा यह मेरी छोटी सी कमी है मेरी life की Bible कहती एसाव ने एक बार के भोजन के बदले में अपने पहलोटे होने के अधिकार को बेच दिया इसलिए आज आप बोलते हो अबरहम इजहाक याकूब का परमिश्वर नहीं तो हम यह कह रहे होते अबरहम इजहाक इसाव का परमिश्वर जब दाउद के घर में मसा करने के लिए नभी गया तो वो दाउद नहीं था जिस पे परमिश्वर की योजना थी आपको मालूम होना चाहिए वो उसका बड़ा भाई था जिस پर परमेश्वर की योजना थी उसको राजा बनाने की लेकिन वचन कहता है कि वो आयोग्य करार दिया गया किसी को भी बिना परके आप आयोग्य करार नहीं देते आपका स्कूल आपको फेल आपको यह नहीं कहता कि तू टैंथ में लेकिन जब वो सामने गए, परमेशों ने का, मैं इसे आयोग्य करार देता हूँ, second, आयोग्य, third, आयोग्य, सब आ गए, हाँ सब आ गए, एक रह गया, जो जंगल में रहता है, भेड़ बक्रियों को चराता है, जब वो आया, परमेशों ने का, यही है, इसे मसा कर, और इसल दोनों की life अब सेम हो सकती, लेकिन future में सेम नहीं होगी, spiritual चीजों का महतव है, spiritual चीजों की value है, आज एक शरीरिक इंसान और एक आत्मिक इंसान, दोनों का result, दोनों की position सेम लग सकती है, लेकिन future में ऐसा नहीं होगा, आमेन, मैं अपनी दोस्ते मिला, मेरी वाइफ मेरे साथ थी, थोड़े दिन पहले मैं उस जगा से निकल रहा तो मैंने इसको phone के, मैंने कहा है तू, तो अपनी shop पे यह कहता, हाँ मैं आ जा बाहर में तरी wait कर रहा हूँ, यह मेरा वही दोस्त था, जिसने मेरे साथ बब्तिस्मा ल हुआ था, तो जब मैं परमेश्वर में गया और सुधार शुरू हुआ, तो वो जानता था कि परमेश्वर ने मेरी जिंदगी में काम किया है, अब एक समय आया, जब उसकी family और मेरी family दोनों विरोध करती थी, इतना विरोध करती थी, बोलते थी कि तुमारे pastor को pastor के घर ज पीस आयेगा, और challenge करते थे मेरे को, उसकी family ने एक दन उसको अपने पास बिठाया और बोला बिटा, ना तो तरी शादी करेंगे, ना तरी को दुकान देंगे, ना तरी को मकान में हिस्सा देंगे, तरी छोटे भाई को सब कुछ देंगे, अगर तुने Jesus Christ को नहीं छोड़ हमारी बात नहीं सुनी, तो तरह पता काट देंगे हम, और same pressure मेरे उपर था, कि तुझे बिजनस करना है, तुझे टाइल्स का बिजनस चलाना है, बहुत बड़ा बिजनस था, तुझे ये काम करना है, तुझे ये Christian लोगों के पीछे नहीं जाना है, मेरा decision अलग था, मैंने सेवा का फैसला लिया, परमेशव के पीछे चला, उसका decision अलग हो गया, और वो परमेशव से हट गया, उसकी marriage हो गई, उसको धुकान मिल गई, सब कुछ हो गया, जिस मा ने, जिस बाप ने उसका विरोध किया, जिस भाई ने उसका विरोध किया, एक साल में उसका भाई ड आज जब हम दोनों मिलते हैं और जमीन आसमान का फर्क लगता है और एक समय हमने एक अठे शुरुवात की थी और ज्यादा लंबा समय नहीं मैं बोल रहा हूं जस्ट 15-16 साल की बात कर रहा हूं आज एक शरीर में चलने वाला व्यक्ति और अत्मा में चलने वाला व्यक्ति जब डिस्विजन लेते हैं शरीर वाला और आत्मा में हो सकता है प्लेस्र आपPS कोके ज़्यादा ब्लेस लग सकता है वोगि मुझे बढ़ा कुछ की शादी हो गई, उसको दुकान मिल गई, घर में कलेश खतम हो गया, छोड़ो यार, परमेशो को क्या मानना है, दिल में मानने के परमेशो को जो घर वल जाते हैं, माथा देख दो वहाँ जागे, क्या प्रब्लम है, कुछ नहीं, घर में कलेश जखने हैं अभी, इसलिए कि कैंसर का फोड़ा दर्द न करे, जखम दर्द न करे, उसको ना निकलवाओ, तो वो आपकी मौत का कारण बन सकता है, अगर उसको निकलवादो, आज पेन हो सकती, लेकिन आप फ्री हो जाते हैं, इश्म से निका, मेरा रास्ता तंग है, थोड पार्टी में जाओ, कोई तंग रास्ता नहीं, खुला, इंजोई करो लाइफ को, लेकिन जीसस ने का, जो मेरा रास्ता है, वो तंग रास्ता है, और थोड़े हैं जो इससे पाएंगे, लेकिन वचन ये भी कहता है, मेरे मार्गों में उत्तम बदार्थ पाए जाते हैं, फ इसको नहीं पा सकते हैं, हालेलुया, लेकिन शुरुवात कहां से हुई, दोनों की शुरुवात एक सी लगती, शरीर वाला भी एक सा लगता है, और स्पिरिट वाला भी एक सा लगता है, तब शरीर वाला हो सकता है, जादा आशिशित लगे, कि इसको सारा कुछ मिल गया, और मैं आत्मा में रहके इतनी डिफिकल्टी सेन कर रहा हूँ, पडिवार में रोज कलेश, आप इमेजिन करो, आप अपने घर में हो, आपकी माता और पिता से कोई बात नहीं होती। ऐसे चर्च में जब मैं 50-60 लोग चर्च में आते थे, तो मेरा भाई लिख के लगा दिता था, कि मेरा धर्म किसी की बुराई नहीं करता। आलेलुया। उसे मालुम हुआ कि ये फरक है मुझ में और इसमें, कि इसने इतने साल परमिशम में लगाए हैं, ये फरक है मुझ में और इसमें। इसने सेवा को नहीं छोड़ा, ये फरक है इसमें और मुझ में। मेरी लाइफ को देखा गया, परका गया। आपकी फैमिली कभी भी आपके परचार पर यकीन नहीं करती, याद रखना। आपकी फैमिली यकीन रखती है, आपके लाइफ के रिजल्ट के उपर जो आप दिखाते हैं, बाइफ फोर्स, बाइफायर। आमेह, वो आपके परचार को नहीं सुन दी, मैंने अपने फादर को बैप्टाइज दिया, अपनी मदर को बैप्टिजम दिया, अपने ब्रदर की वाइफ, मैंने अपने पूरे परिवार को मुफ्तिस्मा दे चुका हूँ। और आप इमेजिन करो, एक बार भी बैठ कर ऐसे एक सेकंड के लिए बाइबल खोल कर, मैंने उने कभी वचर नहीं बताएं, जो सुनते चर्च से सुनते हैं, और लाइफ देखते हैं मेरी घर पे, वो जीवन देखते हैं, पवितरताई का, अलगताई का, और रिजल्ट दे पवितरताई एक गुण नहीं है, सिर्फ एक गुण नहीं है, एक अच्छा एट्रिब्यूट एक नहीं है, पवितरताई एक हथियार है आप लोगों के लिए, आप नहीं जानते, आपकी लाइफ का वर्स्ट अटेक जो शैतान ने किया है, आप होलीनेस से उसे खतम कर सकते वो आपके हस्बेंड पे हो, वो आपके फाइनेस पे हो, वो आपके बच्चों पे हो, वो आपकी सेहत पे हो, वो आपके किसी भी चीज़ के उपर हो, पवितरताई को मेंटेन कर लो, प्रेयर को मेंटेन कर लो, सेवा करने शुरू कर दो, अटेक खतम हो जाएगा, वो स्ट नी हुआ खाएगा हालिलुया की कि आज मेरा वो दोस्ट भी एगरी करता है मेरी बातों से कि तूने stand लिया इसले तू यहां पे है कि मैं तोहीं स्टेंच के साफ मैं इसमें तोहीं कर सकता हूँ वो दिन मेरे दुख बरे थे, घर बे जाना, मा से बात ना होना, बाप से बात ना होना, भाई से बात ना होना, लड़ाई होना, जगड़े होना, कोई emotional attachment सब खतम हो गया था घर में, जिसस ने का, जो कुछ तु मेरे लिए छोड़ देगा, तु पाएगा, सौ गुणा पाएगा, आज मेरा परिवार मेरे साथ ज़्यादा आटेच होगा, मेरे भाई से भी, क्यों? उसका वचन पुरा हुआ, आमेन, लोस एंजलेस में ये फर्स्ट मैं सीट डालके जा रहा हूँ, मेरा बिलीव है आप लोग सेवा में जाएंगे, मेरा बिलीव है सुसमाचार आप लोग देंगे, मेरा बिलीव है आमे हैं, लोग को यहां सुसमाचार देने की आदत नहीं, इसलिए मैं जहां पी मेरी ब्रां करते हूं होग wanna ярम करते हूं है त्योकि लोगों को सूसमाचार देने की आदत नहीं है जो लोग ब्राज से बाहर अगर रूंट कर वाए वो कभी भी इतना सूसमाचार नहीं कर mnie management कर पाती है हालेलुया कि क governing are cool कि क्या आपको सिक भी töब को गे अगर I संदे हर थर्स्डे होती रीजन क्या उनके परिवारों को लगाया है सिवकाई में। कि आप प्रमिश्व के वचन के उपर खड़े हैं आमेन आप गरम है तो अगर हो थोड़ा पड़ेगा तो जल्दी शेप में आ जाएंगे आप लेकिन अगर आप ठंडे हैं तो पास्र हो थोड़े मार मार के ठक जाएगा और उसका भी विश्वास आप एक दिन खतम कर दोगे जो आज चर्चिस में हो रहा है हालेलूया मेरा बिलीव है आप लोग सेवा करेंगे आज एंजल्स आपको टच करेंगे अनॉइंटिंग आपको छूएगी आप सेम नहीं होंगे अपने परिवारों समेथ इश्व मसी के सामर्ती नाम में आमेनूचा ये बरकत आपकी है हाल वो सरकारें जो क्रिष्चन लोगों से नफरत करती हैं मैंने उसका फेवर पाया इंडिया आज भी आज भी मैं आपको बता रहा हूं यह वचन पूरा हो रहा है वो लोग जो नफरत करते हैं मिसरी बाइबल दिखा मिसरी चरवाओं से घृना नफरत देखते कैसी कैसी मार तो उनको और कहते कि जाओ बेस्ट तुम्हारा है मेरे देश का बेस्ट हिस्सा मैं तुम्हें दूँगा वो फेवर आप देखोगे इन शीजस ने मोली स्पिर्ट बता रहा है मेरे एक बंदा जो नफरत करता है मिस्री इस्राइलियों से चरवाओं से जो घ्रिना करते बाइबल करती नफरत हेट करते थे उनको और कह रहे भाई साब आजाओ मिस्र देश में बैस्ट गोशेन देश हरी चारगाहियों से भरा हुआ तुम्हें देता हूँ मेरे पशु भी तुम रख लो अधिकारी बन जाओ मेरे पशु के मेरे बिजनस में पार्टनर बन जाओ आपने भी फेवर देखा नहीं जब आता है आपका दुश्मन भी आपे फेवर करके जाता है बाइबल कहती है पूरे इस्राइल में कहीं खाने की जगा नहीं थी सिर्फ परमेशुर को मालूं का खाना कहा है राजा की रिसोई में और कव्वे वहां से लाला कर एलिया को खिलाते थे और जो बाइबल की और पुस्तके हैं अगर आप सटड़ी करेंगे एलिया जब उस अकाल से बाहर आया तो अपने शरीर में मोटा हो चुका तो उसका वेट बढ़ चुका था अकाल के टाइम पर भी परमेशुर ने कहा है मैं तुझे हस्मों को रखूंगा ये वचन बुरा होता है आमेन लेकिन क्या हम सेवक हैं क्या हम सेवकाई में हैं क्या हम परमेशुर के कामों को कर रहे हैं क्या हम अलग ताई में हैं क्या पवितर ताई में हैं क्या परमेशुर के वचनों को हम वो आदर देते हैं जो हमें देना चाहिए अगर हम देते हैं तो तैयार रहो फेवर लेने के लिए तैयार रहो नुकसान से बाहर आने के लिए तैयार रहो नए ग्रेस को नए अनुग्रह को देखने के लिए खुदावन के तैयार रो अपने पडिवार को बचता हुआ देखने के लिए इश्वमसी के नाम में हालिलूया इश्वमसी ने क्या कहा? उसने कहा तू बच तरह घराना बचाया जाएगा कौन बचा पहले? यूसुफ बचा उसने कहा अपने भाईयों को कहता निराश मत होना पच्टाना मत कि तू ने मुझे बेच दिया तुमने मुझे बेचा नहीं यहवा ने मुझे आगे भेज दिया धर्मी के उपर मुसीबत आई बाकी पापियों पे नहीं आए कहता है मैं इसलिए आगे आया हूँ कि इस देश में आउँ इसका अन बचाओं और फिर तुमको बचाओं तु बचतरा घराना बचाया जाएका रुबेन अपना घराना नहीं बचा सका क्यों बाइबल कहती अपने पिता की पत्नी के के साथ उसने विभीचार किया अपनी स्टेप मदर के साथ वो सोया इसलिए बाइबल के दी परमेशों ने उसे अपना घराना बचाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया और यकूब रुबेन तु दूसरों से श्रेष्ठ नहीं होगा क्योंकि तो एक विभीचारी जन है एक क्रिश्चन है लेकिन वह भी आम लोगों के जैसे सब कुछ कर रहा है क्यों कि लाइफ में पाप है उसको अगर पाप नहीं है वह एफेक्टिव होगा वह होगा आज नहीं तो कल होग उसने का रुबेन तू लोगों से श्रेष्ठ नहीं हो पाएगा आम लोग जैसे जीते तू भी जीएगा क्योंकि तूने अपने पिता के बिच्छोने को अशुद्द किया है और यूसुफ बाइबल कहती वो बचा और उसका घराना बचाया जाएगा आज लोग चर्च में आते बोलते मेरी पत्नी बचाई जाए मेरा बच्छा आजाए मेरे मापाप आजाए मैं उनको बोलता हूं तू बच्छ तू बच्छ पहले तू बच्छ तू बच्छ तू बच्छ गया तू अच्छी तरह से बच्छ गया और बचा रहा तेरी फैमली तेरे पीछे आएगी वचन कहता है 100% आएगे 99.999 नहीं 100% तेरा पड़िवार बचाया जाए possible नहीं मैंने का possible नहीं है कि तुम येश्यमसी के अनुसार चलो और तुमारा घराना बचाया राजाए possible नहीं वो आएंगे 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 मैंने कहा वो खुदावन लेकि आएगा उनको उसने वचन में लिखा तू बच तेरा घराना बचाया जाए आमें यूसुफ ने प्रेयर ने कि खुदावन मेरे घराने से मुझे मिला बलगी पाप से बच के रहा शरीव की कामों से बच के रहा अकेला था इमोशनल डिसर्ब था पाप कर सकता था बहाना था उसके पास लेकिन वचन कहता है वो परमेशन में रहा अलगताई में रहा अपने हाथों को उठाओ तेंक्यू जीजस